हेलो एवरीवन, मैं कुसुम और आप सभी का स्वागत करती हूँ study online with kk में। आज की जो हमारी वीडियो है ये MED 2 है। इसमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर बताने वाली हूँ। इससे पहले मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर रखी हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर, तो आप वो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। तो चलिए आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाली है वीडियो। तो लास्ट जो वीडियो मैंने अपलोड की थी उसके अंदर ये लास्ट क्वेश्चन यहीं पर ही स्टॉप किया था। आर्थिक विकास और पर्यावरण संरक्षण किस प्रकार से सामंजस्य स्थापित किया जा सकता है, कि आर्थिक विकास और पर्यावरण संरक्षण दोनों ही एक साथ कैसे हम आ, सम, उन दोनों में जो होता है तालमेल कैसे स्थापित कर सकते हैं कि हमें आर्थिक विकास भी करना और पर्यावरण को सुरक्षित भी रखना है। तो वही इसमें बताया गया है। तो पहला है कि हमें प्रकृति के साथ ऐसा जीवन जीना चाहिए कि उसको कोई प्रॉब्लम ना हो, मतलब कि हमारे बीच में तालमेल होना चाहिए प्रकृति और हमारे, कि हमें उनको भी कोई नुकसान ना पहुंचाए प्रकृति को, और अपने जीवन में उन्नति भी करते रहें। तो यहाँ पे वही बताया गया है कि वैसे तो हमारे पास अभी तक कोई ऐसा ब्यौरा, मतलब ऐसा कोई लेखन नहीं है कि प्रकृति से होने वाली जो हानियाँ हैं उसका हम पूरा बता सकें कि इतने रुपए की हानि हुई है, इतने करोड़ों में हानि हुई है, ऐसा पूरा पक्का वो नहीं है। बट हमें प्रकृति से इसलिए हानि होती है क्योंकि हम प्रकृति को हानि पहुंचाते हैं। तो प्रकृति क्या करती है, कभी सुनामी आ जाती है, कभी भूस्खलन आ जाता है, बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, भूकंप भूकंप आ जाता है, तो हमें फिर उससे हानि होती है। वो इसलिए होता है क्योंकि हम प्रकृति को हानि पहुंचा रहे हैं। तो वही इसमें चीज़ें बताई गई है कि हमें ऐसी चीज़ें करनी चाहिए जो प्रकृति के विरुद्ध में ना हो, उसके साथ सामंजस्य स्थापित कर सके। हमें ज़्यादा लकड़ियों का, खनिजों का इतना ज़्यादा प्रयोग नहीं करना चाहिए कि हम पेड़ पौधों को काट दें, ठीक है, और अपने भं अपना जो भं वो होता है खनिज लवण होते हैं, खनिज होते हैं, उनको इतना ज़्यादा यूज़ ना करें कि पूरा ही समाप्त कर दें, ताकि आने वाले आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ बचे ही ना। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। ये सब चीज़ें भी इसमें बताई गई हैं, तो आप इसको यहाँ पे पॉज करके ईज़िली पढ़ सकते हैं। और हमें किस आ, और यहाँ पे बताया गया कि आ, जो जो नुकसान होते हैं उनका ब्यौरा भी नहीं रखा जाता। देखिए प्रकृति से जो नुकसान होते हैं, मतलब कि प्रकृति तो कोई नुकसान नहीं करती, हम प्रकृति को जो नुकसान पहुंचाते हैं तो उससे जो भी घटना घटती है तो उसका जो भी ब्यौरा होता है कि जैसे समझ लीजिए सुनामी आ गई तो सुनामी में कितने लाखों घर उजड़ जाते हैं, वो आपकी जो खेती होती है वो ख़राब हो जाती है, तो उससे बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, तो हम उसका ब्यौरा नहीं बना के रखते, तो इसलिए हमें पता नहीं रहता कि उसका नुकसान कितने रुपए में, कितने करोड़ों में हुआ है। तो वो यहाँ बताया गया कि हम उसका ब्यौरा बना के नहीं रखते हैं। तो अभी इसमें ब्यौरे की बात हो रही है पूरा, अभी तक जो मैं बता रही हूँ, जो पहला वाला पॉइंट था उसमें पूरे ब्यौरे की बात हुई है कि हम जो भी प्रकृति से जो भी वो सुनामी टाइप का भूकंप, भूस्खलन जो भी आती है आपदाएं, उसका हम ब्यौरा नहीं बनाते कि क्या क्या हानि हुई है, ठीक है। जो क्योंकि हमको पता ही नहीं रहता, हम एग्जैक्ट वो तो नहीं बता सकते ना, इस ये इतने इतने का घर होगा, इतने का नुकसान हो गया, टूट गया, तो हम ऐसे नहीं बता सकते उसमें सुन जब कुछ भी आपदा आती है।
तो बहुत सारी आपदाएँ आती हैं जब हम कुछ छेड़खानी करते हैं प्रकृति के साथ, तो वो रिटर्न में आपदा के रूप में प्रकट होती हैं, जिससे कि बहुत सारा नुकसान होता है। तो वो पहले पॉइंट में बताया गया है। फिर उत्तरदायित्व निर्धारित करने का, कि हम उत्तरदायित्व किसे दें, मतलब किसे हम बोलें कि आप ये उत्तरदायित्व लें कि हाँ पेड़ पौधे नहीं कटेंगे, तो इसका कौन वो जिम्मेवारी कौन लेगा। तो ये सब चीज़ों में भी बहुत ज़्यादा समझ नहीं आता कि किसको क्या करें, क्योंकि हमारे पास कोई ठोस सबूत या कुछ नहीं होता कि हम बोल सकें कि ये आपकी वजह से हुआ है या आपकी वजह से हुआ है। क्योंकि अमीर देश भी पूरा जैसे कि पर्यावरण प्रदूषण फैलाने में अमीर देशों का बहुत ज़्यादा हाथ है। जो पश्चिमी देश हम देखें उनका बहुत बड़ा रोल है पर अब जो प्रकृति को नुकसान पहुंचाने में। बट हमारे पास कोई ठोस ऐसे सबूत तो नहीं है कि हम उनको पूरा ही ऐसे ठहरा दें कि आपकी वजह से हुआ आप ही ठीक करो, ऐसे तो हो नहीं सकता। तो वो सब चीज़ें इसमें बताई गई हैं कि जो भी प्रदूषण फैल रहा है, संसाधन की इतनी ज़्यादा कमी हो गई है, जो भी पर्यावरण को नुकसान हो रहा है, तो उसके लिए हमारे पास कोई ठोस सबूत भी नहीं है और ना उसका कोई उत्तरदायित्व उठाने के लिए तैयार है। तो वो चीज़ें इसमें बताई गई हैं। तो आप इसको पोस्ट करके पढ़ लेना। मैं आपको ऐसे ओवरऑल जो भी वो पढ़ के समझ आ रहा है एक पॉइंट से, वही मैं आपको इसमें समझा रही हूँ। थोड़ा बहुत इसमें डिफरेंट भी हो सकते हैं या फिर डीपली भी और भी चीज़ें बताई गई हैं, तो वो भी आप इसको पढ़ लेना। मैं पॉइंट से पढ़ के जो मेरे को समझ आ रहा है मैं वही आपको इसमें एक्सप्लेन कर रही हूँ, क्योंकि अगर मैं पूरा पढ़ूंगी और फिर आपको बताऊंगी तो बहुत टाइम लग जाएगा। नेक्स्ट है पर्यावरणीय संघर्ष को सुलझाने में अंतर्राष्ट्रीय विविधता व्यवस्था की सत्ता एवं समर्थता। देखिए इसमें ये बताया गया है कि जो पर्यावरण संरक्षण को सुलझाने के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय विविधता विविधता के जो कानून बनाए गए हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे पर्यावरण को सुलझाने के लिए, उसके बारे में इसमें बताया कि क्या-क्या व्यवस्था की गई हैं, कि जैसे कि नियम लाए गए हैं, कानून लाए गए हैं कि आप पेड़ पौधों को नहीं काटोगे, ठीक है, आप क्लोरोफ्लोरो का ज़्यादा उत्पाद मतलब कि ज़्यादा उसको ऐसे छोड़ोगे नहीं आसमान में या बाहर कहीं पे भी। तो बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन लगे गए हैं, कानून लाए गए हैं, परंतु फिर भी क्या होता है कि उनका पालन सही तरीके से नहीं होता। तो इसमें कानून बताए गए हैं कि कौन-कौन से कानून लाए गए, कौन-कौन से अधिकार लाए गए, मानव अधिकार भी इसके अंदर आते हैं, तो वो सब इसमें बताए गए हैं। वो आप इसको पोस्ट करके पढ़ लेना और उनको पॉइंट के रूप में लिख लेना, ताकि एग्जाम में आए तो आप उनको पॉइंट लिख के फिर उसको एक्सप्लेन करो। फिर है निरंतर बढ़ती हुई जनसंख्या। अब आपको पता है कि जनसंख्या जैसे जैसे बढ़ेगी तो उसकी ज़रूरतें भी बढ़ेंगी, और जब ज़रूरतें बढ़ेंगी तो हम किसके, हम किसको नुकसान पहुंचाएंगे, प्रकृति को नुकसान पहुंचाएंगे। देखिए अभी आप एक, एक कमरे के रूम में आप पूरी फैमिली रह रहे हैं, क्योंकि छोटी फैमिली है, बट जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती है तो एक कमरे के रूम में सब नहीं रह पाते, तो हमको और ज़्यादा रूम चाहिए होते। तो क्या होता है, जब हमारी ज़रूरतें बढ़ती हैं तो हम मकान ज़्यादा बनाते हैं, और मकान कहाँ बनाते हैं, पेड़ पौधों को काट के बनाते हैं। आपने बहुत जगह ऐसी देखी होगी, या फिर आप अपने पेरेंट्स ग्रैंड पेरेंट्स से पूछेंगे कि पहले के टाइम पे वो जहाँ रह रहे हैं वहाँ पेड़ पौधे और ये सब जंगल हुआ करता था, परंतु आज वहाँ एक सिंगल पेड़ भी नहीं है, पूरे घर घर बने। तो ये जनसंख्या के अकॉर्डिंग हुआ, जनसंख्या बढ़ी तो हमारी ज़रूरतें बढ़ी और ये सब हो गया। उसके और ऐसे भी होता है, अब देखिए जैसे कि अभी एक एसी की ज़रूरत है हमें, पर जनसंख्या बढ़ेगी, तीन चार कमरे होंगे तो तीन चार एसी चाहिए होंगे। जब एसी इतने चाहिए तो उसमें से जो गैस रिलीज़ होती है क्लोरोफ्लोरो, वो हमारे जो ओजोन परत है उसमें छिद्र करेगी। ऐसी प्रकार से एसी, ऐसे फ्रिज, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो जनसंख्या से ही प्रकृति को नुकसान पहुँचा रही है। ऐसे सभी ही चीज़ें हैं, बहुत सारी सब ऐसी चीज़ें जो जनसंख्या के अकॉर्डिंग प्रकृति को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा रही है। तो ये सब चीज़ें इसमें बताया गया है कि अगर आप इसको ठीक रखोगे, जनसंख्या नियंत्रण रखोगे तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जो हमारे खनिज लवण हैं वो भी हमारे पूरे ख़त्म नहीं होंगे, आने वाली पीढ़ी के लिए भी बचे रहेंगे, जिसको हम सतत विकास बोलते हैं। तो वो सब इसमें बताया गया। बाकी यहाँ पे प्रौद्योगिकी के बारे में बताया गया कि कैसे कैसे पश्चिमीकरण आया, उद्योग हमारा विकास हुआ, आर्थिक विकास हुआ, तो औद्योगिकरण आ गया, जो मशीनी युग है वो आ गया। तो मशीनी युग आने से क्या होता है कि जो मशीन के द्वारा काम हो गया, केमिकल हो गए, इलेक्ट्रिक हो, इलेक्ट्रिसिटी हो गई, इन सब का ज़्यादा यूज़ होने लग गया, जिससे पर्यावरण को और ज़्यादा नुकसान होने लगा। तो ये सब चीज़ें इसमें बताई गई। I hope आपको समझ आया। मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है सतत विकास का बहुआयामी उपागम। तो इसमें हम ये उपागम के बारे में पढ़ते हैं कि बहुआयामी उपागम क्या होता है। देखिए जो बहुआयामी उपा-, उपागम होता है इसका संबंध बेसिकली पर्यावरण और विकास से होता है। इन्हों के जो मुद्दे होते हैं ना, पर्यावरण से related जो प्रॉब्लम्स हैं या फिर इन्हों के मुद्दे हैं जो विकास को लेके, उनसे ही इसका पूरा ताल्लुकात होते हैं। और जो परिस्थितिक तंत्र होता है, जो पूरी एक चैन होती है, परिस्थिति की चैन जिसे बोलते हैं, तंत्र पूरा होते हैं हमको लेके, पर्यावरण को लेके, जानवरों को लेके, सबको लेके, उनसे ही ये महत्वपूर्ण उस पर ही बात करता है और या उन्हों को ही मानता है और किसी चीज़ को नहीं मानता। तो इसमें बस ये है कि इन दोनों चीज़ों को लेके बात करते हैं और सामाजिक आर्थिक जो संकट है उसको रोकने के उपाय बताते हैं कि जो हमारे पास सामाजिक रूप से और आर्थिक रूप से जो संकट आ रहे हैं, पर्यावरण के रूप से जो हमारे पास संकट आ रहे हैं, पर्यावरण को जो प्रभाव पड़ रहे हैं, उनके बारे में ये बताते हैं कि इसको कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, इन्हों को बताते हैं हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ये सब चीज़ें इसमें बताइए। बाकी इसमें पॉइंट्स हैं कि आर्थिक तल रेखा कि बॉटम जो लाइन होती है उसके ऊपर बता, उसके ऊपर बताते हैं कि हम इसमें अब कैसे अपना विकास कर सकते हैं। जैसे कि समझ लीजिए हम बॉटम लाइन से स्टार्ट करते कोई चीज़ें कि समझो कोई ज़मीन है वो ख़राब हो चुकी है, बंजर हो चुकी है, तो अब ये बताएंगे कि हम उसको कैसे वापस री रीयूज़ में ला सकते हैं, उसको कैसे वापस से प्रयोग में ला सकते हैं। ठीक है, फिर है आ, फिर नेक्स्ट है पर्यावरण उत्तरदायित्व कि कौन साझेदारी करना, जैसे कि हम पार्टनरशिप करें किसी के साथ, ये तो है नहीं कि अकेले ही कोई इंसान काम कर सकता है सब कुछ, तो हम किसी का अगर पार्टनरशिप करते हैं, किसी का मेल जुलाव रखते हैं, तो उससे हम काम को ईजिली कर सकते हैं और जागरूकता उससे प्रदान होती है। ठीक है, नेक्स्ट है उत्पादक उत्तरदायित्व कि हम जो भी उत्पादक उत्पादन करते हैं उसके ऊपर कि कौन उत्तरदायित्व रहे उसका, क्षेत्र स्तर पे, पर्यावरण स्तर पे उसका कौन मूल्यांकन करेगा। मूल्यांकन मीन्स उसको कौन देख रेख करेगा पूरा कि ये चीज़ इतने में गई, इतने में आई, सही हो रही है, गलत हो रही है, वो सब चीज़ें इसमें बताई गई हैं। फिर ये जो पॉइंट है ये सब आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट भी बताया गया है कि प्रौद्योगिक शरीर जो शहरी पर्यावरण नवीनीकरण प्रदूषण रहित प्रौद्योगिक कार्बन आकलन तथा मूल्य प्रबंध करना, कि हम ऐसा विकास करें, ऐसा काम करें प्रौद्योगिक में भी जिसमें कार्बन जो है उसका कम से कम प्रयोग करें और हम अपना अच्छे से अच्छा विकास भी कर सकें और इन सबको कम से कम उपयोग करते हुए, जैसे कि कार्बन हो गया, क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया आपका, या जो भी जो पर्या पर्यावरण को दूषित करती है उन सबको कम से कम यूज़ करके हम कैसे अपना विकास कर सकते हैं, यहाँ पे ये चीज़ें हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट यहाँ पे है, इसमें है कि उद्देश्य एक सततशील जीवन कैसे हम जी सकते हैं। ठीक है, सततशील जीवन जीना जिसमें कि हम अपनी ज़रूरतों को आ, कम से कम, ये नहीं कि हम अंधाधुंध चीज़ों को यूज़ करें, ऐसा नहीं कि जो हमारे पास है उनको यूज़ करें, पर ऐसे यूज़ करें कि आने वाली पीढ़ी के लिए भी वो सब चीज़ें जो हैं बची रहें और हमें सब चीज़ का ज्ञान भी होना चाहिए। फिर गांधीवादी ग्राम स्वराज है, तो आपको पता होगा ग्राम स्वराज की हम गांव की तरफ जो है स्थानीय क्षेत्र की तरफ ज़्यादा देखना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे संसाधन भी बहुत ज़्यादा होते हैं और प्रकृति को हम वो लोग ज़्यादा सुरक्षित रखते हैं। जो ग्रामीण इलाके के लोग होते हैं, गांव विलेज में आप जाओगे तो आप देखोगे कि वो पर्यावरण को कितना सुरक्षित रखते हैं, पर अगर आप शहरी क्षेत्र में आओगे तो यहाँ पे ऐसा नहीं है। तो इसलिए ग्रामीण क्षेत्र या लोगों को अच्छे से हमें और गाइडेंस देनी चाहिए, वहाँ के जो उनको एकदम मजबूती या फिर सपोर्ट प्रदान करना चाहिए ताकि वो हमेशा पर्यावरण को सुरक्षित रख सकें। फिर गहन परिस्थिति विज्ञान है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा अध्ययन करना चाहिए जो हमारी पर्यावरण है उसके बारे में, तभी हमें पता चलेगा कि वनों को कैसे सुरक्षित रखा जाए या फिर जो भी चीज़ें इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं। <clears throat> फिर परिस्थिति के नारीवाद हैं, इसमें देखिए क्या होता है कि जो नारियाँ होती हैं वो पर्यावरण को बहुत अच्छे से समझती हैं, ठीक है, उसको अच्छे से रख सकती हैं। उसका आ, मतलब कि हम अगर नारीवाद के ऊपर ज़्यादा सपोर्ट करेंगे तो वो हमारे पर्यावरण को भी ज़्यादा सुरक्षित रख पाएगी। बाकी आप इसमें पढ़ लेना पोस्ट करके जो भी इसमें बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वन अपरोपण और सतत विकास। देखिए सतत विकास तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरे आपको बुक में दिखेगा ही। सतत विकास का आपको मैंने इससे पहले जो वीडियो अपलोड की थी उसमें बता दिया था पूरा कि सतत विकास क्या होता है। अब वन अपरोपण हम यहाँ पे देखते हैं।
तो देखिए स्टूडेंट, वन अपरोपण और सतत विकास। अपरोपण मतलब तो आपको पता होगा कि हम पेड़ पौधों को जब हटा देते हैं या फिर उनको अपनी ज़रूरत के अनुसार उनका प्रयोग करके उनको नष्ट कर देते हैं पूरा, ठीक है, अपरोपण। और सतत विकास हो गया कि अपने आने वाली पीढ़ी के लिए सब चीज़ों को बचा के रखना। तो इस यहाँ पे इसके बारे में बताना है कि नवीनीकरण जो है, देखिए इसमें क्या बता रहे जा रहे हैं कि वनों को हमने पूरी तरीके से ख़राब कर दिया है, फिर पूरी तरीके से नष्ट कर दिया है अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग। तो इसमें बताया जाए कि पिछले कुछ सालों में, पंद्रह सालों से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा ही वनों को हमने नष्ट कर दिया है। कितने बीस करोड़ हेक्टेयर वनों को हमने ख़राब कर दिया है, तो ये बता रहे हैं इसमें। अब इसमें जो ब्यौरा दे रखा है पूरा, आप ये देख लेना कि नाइनटीन सिक्सटी के बाद से उष्णकटिबंध वनों में कमी आ गई थी, कितना प्रतिशत में उसमें बढ़ोतरी, ये सब चीज़ें आप इसमें देख लेना। और ऐसा किया क्यों जा रहा है, वनों को क्यों काटा जा रहा है? देखिए सरकारी एजेंसियां या फिर विकासशील योजना के तहत हम ऐसा सब कर रहे हैं। हम सोचते हैं कि जैसे कि अब देख लीजिए कोई अब किसी, मैं दिल्ली की बात करती हूँ, शहर की बात कर रही हूँ अभी, यहाँ पे समझ लीजिए किसी जगह पे बहुत सारे वन लगे हुए हैं, पेड़ पौधे हैं, बट वहाँ पे कोई एजेंसी ऐसी आएगी, उसको लगेगा कि यहाँ पे हम पेड़ पौधों को हटा के अपनी कोई नई बिल्डिंग या कुछ हम यहाँ पे बना सकते हैं, तो वो क्या करते हैं, अपने लाभ के लिए वनों को काट देते हैं। इसी प्रकार से सरकार की योजनाएँ कुछ आती हैं, जैसे कि मेट्रो बनाना, मेट्रो लाइन बनाना या फिर रेलवे लाइन बनाना, तो वहाँ बीच में जो पेड़ पौधे आते हैं वो उसका क्या करते हैं, लगाए थोड़े ना रखेंगे बीच में, उनको काट देते हैं। तो इसलिए अपने लाभ के लिए सरकारी एजेंसियाँ या सरकारी योजनाएँ या फिर प्राइवेट एजेंसियाँ ये सब क्या करती हैं, उन्हों को काट देती है, ठीक है, पूरी तरीके से। तो अब इसके कारण बता रहे हैं कि किस किस कारण से ऐसा होता है। इन्हों के नीचे देखिए यहाँ कारण बताए गए हैं कि कौन कौन ऐसा करते हैं। तो यहाँ पे आप पहला देख सकते हैं, पूर्वानुकूलित स्थिति। देखिए इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि नवीनीकरण प्रक्रिया को रोक रोक पाना असंभव है। पहले तो हम जो नवीनीकरण प्रक्रिया उसको हम रोक नहीं पाएंगे अगर हम ऐसे पेड़ पौधों को काट देंगे। जब पेड़ पौधे ही नहीं बचेंगे तो हम इस वाली स्थिति को नहीं रोक पाएंगे, ठीक है, असंभव है। फिर बता रहे हैं सामाजिक, अंतर्राष्ट्रीय मानव गतियों फलस्वरूप यदि पैदा होती हैं तो ग्रामीण क्षेत्रों में पर्यावरण निर्धारण। देखिए अगर बहुत ज़्यादा पेड़ पौधों को हम काट देंगे, सब कुछ हटा देंगे तो निर्धनता बढ़ेगी। क्यों बढ़ेगी? क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में अगर आप जाएंगे, गांव वाले क्षेत्रों में जाएंगे तो वहाँ के सारे लोग तो पेड़ पौधों पे तो डिपेंड होते हैं। वहाँ पे कृषि होती है वो उस पर डिपेंड होते हैं, प्लस वहाँ पे पेड़ पौधे जो होते हैं तो उससे वो अपना गाय या भैंस बकरी उसका चारा बनाते हैं, तो वो उस पर ही पूरा भरोसा करते हैं, उस पर ही पूरा डिपेंड रहते हैं। अपना जो भी भरण पोषण है वो सब प्रकृति के ऊपर रखते हैं। तो अगर हम सारे वनों को काट देंगे तो क्या होगा, जो ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं वो और ज़्यादा निर्धन और गरीब हो जाएंगे। फिर प्रत्यक्ष कारण क्या है, कि जो अब देखिए और क्या होता है कि लोग पशु चराते हैं अपना तो भी पेड़ पौधों को काट देते हैं, ठीक है, पशु चराने के चक्कर में। और जो पेट्रोलियम की खोज कर रहे हैं हम, पेट्रोल, पेट्रोलियम, खनिज, बहुत सारी चीज़ों की हम खोज करते हैं, तो क्या करते हैं कि वहाँ के जो पेड़ पौधे या कुछ भी उन सबको हटा के फिर उसी के अंदर ही तो करेंगे, मिट्टी के अंदर ही देते हैं, तो उसके ऊपर जो भी चीज़ें होंगी सब चीज़ों को तो हम हटा ही देंगे। तो इस कारण से भी हो रहे हैं, प्रत्यक्ष कारण बढ़ता है। परोक्ष कारण में क्या होता है कि इसमें आप अपनी योजनाएँ बनाते हैं, अपने आप को विकास करना चाहते हैं, अपने देश का विकास, और योजनाओं के तहत आप इन सब का विनाश करते जा रहे हैं पेड़ों का। फिर सामाजिक तत्व के बारे में बता रहे हैं, जैसे कि आप रोजगार देख रहे हैं या फिर आप अपना सुधार करना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ें अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा जो आर्थिक संरचना उसको ठीक करना चाहते हैं, तो भी हम ये सब चीज़ें करते जा रहे हैं। तो इसमें पॉइंट दिए गए हैं, आप इसको पॉज करके आराम से पढ़ सकते हैं कि कैसे कैसे हम पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो इसमें कारण बताए गए हैं, तो आप इसको पॉज करके आराम से पढ़ सकते हैं। अभी इसका ही नीचे एक, इसका ही एक और पॉइंट आएगा जिसको मैं और बताऊंगी आपको। तो क्या होता है कि हम पेड़ पौधों को पूरा हटा देंगे तो इससे बहुत सारी प्रॉब्लमें हमारे सामने आएगी, जैव विविधता का कारण बनेगी, ठीक है। और हम और कहते हैं जो पूरी चैन होती है वो टूट जाएगी, जो पूरी एनिमल चैन होती है जिसको हम तंत्रिका तंत्र सॉरी जो एक पूरी चैन होती है वो टूट जाएगी। क्योंकि देखिए पेड़ पौधों के जंगलों के ऊपर भरोसे जानवर भी रहते हैं, जब जंगल भी नहीं रहेंगे तो जानवर भी नहीं रहेंगे, तो हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएंगी। ये उसी का ही क्वेश्चन है, ये आप इसको अलग से भी समझ सकते हैं। एग्जाम में इस तरीके से भी आ सकता है कि यदि वन रोपण कर भी दिए जाएं तो क्या विकास हो जाएगा या फिर हम अपने लक्ष्य तक पहुंच जाएंगे, ये क्वेश्चन भी आ सकता है इस तरीके से। और ये जो ऊपर अभी मैंने आ, वन रोपण वाला जो अभी मैंने बताया ना, उसी का ये आंसर भी है, ये दोनों साथ ही हैं, अलग से भी आ सकता है, वैसे ये साथ ही। तो इसमें देखिए क्या है कि अगर हम वनों को वापस से लगा भी दें, समझ लीजिए हमने वनों वनों को, अब आप देखते हो कि बहुत सारे अब ऐसे सरकार आ रही है जिसकी आप यूपी में देख सकते हैं, योगी जी बोलते हैं कि हम वापस से वनों को लगाएंगे, पेड़ पौधों को लगाएंगे, सब कुछ करेंगे। तो आपको क्या लगता है कि हम अगर लगा भी दें तो ये तो अच्छी बात तो है कि हम लगा रहे हैं, पर हम लगा भी दें तो हम क्या पहले जैसा सब कुछ कर पाएंगे? जैसे कि हमने इतने हेक्टर ज़मीन पे इतने लाखों वनों को काट के आज इस टाइम पे ऐसी जगह पे बैठे कि वन देखने को नहीं मिलते, तो क्या हम वापस से उस दौर में जा सकेंगे? नहीं जा सकेंगे, क्योंकि हम कितना भी कोशिश कर लें, आपको पता है एक पेड़ को बड़ा होने में कितने साल लग जाते हैं। तो इसलिए हम वापस से पहले वाली स्थिति में तो जा नहीं सकेंगे। हम आर्टिफिशियल रूप से वन को लगाने लग भी जाएँ, लग जाएंगे तो अच्छी कोशिश है, हमारी कोशिश रहेगी, बट हम पहले जैसा हासिल नहीं कर सकेंगे चीज़ों को। तो वो सब चीज़ें इसमें बताई गई हैं।
कि हम सब कुछ करने के बाद ही पहले जैसे उस पर नहीं आ पाएंगे। तो यहाँ पे वही पहले वाला जो बायोडाटा है वो सब कुछ इसमें दे रखा है ब्यौरा कि कब से हमने उसको काटना स्टार्ट किया था और आज के टाइम पे आप देख सकते हैं एक और चीज़, वन काटने से एक और चीज़ें होती है, जैसे कि आ, कभी सुनामी आ जाती है, कभी भूस्खलन हो जाता है। तो जब पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो जो मिट्टी होती है ना वो एकदम सही से जमी हुई नहीं होती है। तो अगर कुछ भी भूस्खलन हो गया, सुनामी होगी, भूकंप हो गया, तो मिट्टी अलग हो जाती है, जिससे कि क्या होता है कि कोई चीज़ अगर रुकना चाहे भी, जैसे कि अगर समझे सुनामी आ गई तो अगर पानी इतने भाव में आता है और अगर पेड़ पौधे नहीं होंगे तो, तो सब कुछ उजाड़ देगा, बट अगर पेड़ पौधे होंगे तो वो पानी के बहाव को रोक देंगे, ठीक है, उसको जो प्रेशर से आता है उसको रोक देंगे। तो क्या होता है जब वनों को काट देते हैं तो हमारी जो मिट्टी होती है वो ख़राब हो जाती है, मतलब वो रोक नहीं पाती है उस पानी को। तो ये बहुत सारी चीज़ें मैं आपको एक एग्जाम्पल के रूप में समझा रही हूँ ये चीज़, तो ये आप लिख सकते हैं एग्ज़ाम में। और आपको बहुत सारी चीज़ें पता ही होगी वनों को लेके कि क्या क्या समस्या फेस करनी पड़ती है, तो सब चीज़ें आप उसमें लिख सकते हैं। तो यही था बस इसमें आज का, बस इतनी ही वीडियो थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। और आप पीडीएफ भी ले सकते हैं, आप मेरे को WhatsApp करके, WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप WhatsApp ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप भी और INSTAGRAM ग्रुप भी, इन सब पे ही मैं इन्फॉर्मेशन शेयर करती हूँ। तो अगर आपको पीडीएफ लेनी होगी तो आप मेरे को WhatsApp कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको किसी और उसके वीडियो से related आप चाहते हैं किसी और सब्जेक्ट में मैं वीडियो बनाऊँ तो उसके लिए भी आप मेरे को कमेंट कर देना। मैं सॉल्व assignment और प्रीवियस ईयर के सॉल्व सॉल्व क्वेश्चंस देती हूँ, जो प्रीवियस ईयर के सॉल्व होते हैं, और असाइनमेंट भी सॉल्व प्रोवाइड कराती हूँ। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।